नमस्कार दोस्तों, दोस्तों जीवन में कई ऐसी घटनाय होती है जिस पर विश्वास नहीं होता, एक नई नविली दुलहन कभी कभी पूरे घर का विनास का कारण बन जाती है, ऐसा लड़का जो साधी से पहले माता पिता भाई बहन सभी की सुनता था, पर विवाह के कुछ अच्छे दिन बाद पूरे घर को बरबाद करने का कारण बन जाता है, पूरे घर को बरबाद करने का कारण इसलिए बन जाता है, क्योंकि वो इंसान जो विवाह से पहले सभी की सुनता था, फिर विवाह के बाद किसी की भी नहीं सुनता है, सिर्फ सुनता है तो बस अपन ही पत्नी का दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि एक अच्छा भला इंसान विवाह के बाद कैसे बदल जाता है और सिर्फ अपनी मनमानी करता है तो जल्दी से वीडियो को लाइक करें और चेनल को सब्सक्राइब करें नई नई जनकारी पाने के लिए दोस्तों तंत्र विद्या के अनुसार ये बाते सच है कि किसी एक इनसान को तोनी तोटके के माध्यम से उसके मन को बदला जा सकता है इसी का फायदा उठाते हुए कुछ इस्त्रियां अपने पती को काबू में करने के लिए मुत्र का एक तोटका करती है जिसमें इस्त्री अपने मुत्र को खाने पीने में मिला कर अपने पत्टी को खिला या पिला देती है ऐसा लगातार पांच सन्युवार करते ही पुरुस का मन बदल जाता है और वह चाहकर भी अपने पत्टी के खिलाब कोई भी बात सुनना प्रसंद नहीं करता है और एक सामान ने जीवन जीते हुए अपनी पत्नी का गुलाम सा हो जाता है दोस्तो जिस इस्तरी का पती उसकी नहीं सुनता ऐसे में वो इस टोटके का इस्तमाल करती है और अपने पती को अपने काबू में कर लेती है इससे उसका पती उसकी सिवा किसी और का बात नहीं सुनता दोस्तो इस्तरी के मुट्र को पीने के बाद ये इनसान अपनी पत्नी का गुलाम बन जाता है और उसकी हर बात को मानता है दोस्तो किसको किसको लगता है कि उसके घर में भी ऐसी घटना हो चुकी है अगर आपके घर में भी इस तरह की कोई घटना घटी हो तो कॉमेंट में जरूर बताएं और अपना अनुभा जरूर सेयर करें दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आसा है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो दोस्तों अब हमें इजाज़त दिजे मिलते हैं अगले वीडियो में